हेलो एवरीवन, तो यार वीआईटी का रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुका है, रजिस्टर भी कर दिया होगा, चॉइस फिलिंग भी कर दी होगी। अब मन में कंफ्यूजन ये होगा कि सर राउंड वन की Expected Cutoff क्या रहेंगी, कोर सीएस ब्रांच की वेल्लोर कैंपस के अंदर क्या फीस होगी, क्या डिटेल है, सारी चीजें आप बताओ। कैटेगरी वन में अगर आपको कोर सीएस ब्रांच चाहिए तो अंडर वन थाउजेंड रैंक चाहिए और फीस होगी one lakh ninety eight thousand per year का। कैटेगरी टू में थर्टी सिक्स हंड्रेड, अ, तक अगर रैंक होगी आपको तो कोर सीएस आपको मिल जानी है। ये मतलब ये जो डेटा है ना एकदम लास्ट वाला है, सौ दो सौ रैंक अंदर ही लेके चलना है ना। ऐसा नहीं कि सर छत्तीस सौ आपने कही थी, मेरी तो सर पैंतीस सौ थी, हमको मिली नहीं, है ना। तो ऐसा हो सकता है may be hundred two hundred plus minus, इससे ज्यादा डेटा फ्लक्चुएट नहीं करेगा। कैटेगरी टू का फीस है three lakh seven thousand, category three का फीस है four lakh five thousand, rank twenty thousand, है ना। ये जो मैंने डेटा लिखा है ये कोर सीएसई का डेटा है। अब जैसे जैसे आप स्पेशलाइजेशन पे जाओगे तो उसके लिए वेल्लोर का डेटा यहाँ पे दिख रहा होगा और चेन्नई का डेटा यहाँ पे दिख रहा होगा, तो आप उसको फॉलो कर सकते हो, उसका एक रेफरेंस ले सकते हो। कैटेगरी फोर में ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रैंक, अ, रही थी, है ना, मतलब इतनी अगर रैंक होगी कैटेगरी फोर में तो पच्चीस हजार रैंक तक वेल्लोर का कोर सीएस मिल जाएगा। और ये जो फीस होगी four lakh forty eight thousand per year, मतलब इसका एक पूरा ब्रोशर बन जाता है, एक बुकलेट बन जाता है कि भाई चार साल तक ये वाली फीस दोगे। एक जो फाइनल ऑफर लेटर आता है कि यहाँ पे दिख रहा होगा उस तरह से आता है, है ना, कि मतलब first year, second year, third year, fourth year, ऐसा नहीं कि इस साल कुछ ले लिया अगले साल कुछ और मिक्स नहीं होगा। जो एक बार बना है उसी के फॉर्मेट को फॉलो करना पड़ेगा। जो भी कैटेगरी होगी, हालांकि क्लासरूम वगैरह सारे सेम होते हैं, सारी फैसिलिटीज सेम होगी, बस एक बार ये रैंक, अ, ज़्यादा आने का मतलब बहुत ज़्यादा आ गई, पाँच हज़ार आ गई, दस हज़ार आ गई, तो उसका थोड़ा सा खामियाजा भुगतना पड़ता है, तो इस चीज़ को ध्यान रखो। कैटेगरी फाइव में थर्टी थाउजेंड रैंक तक, twenty eight, thirty thousand rank तक हमको कैटेगरी फाइव में कोर सीएस मिलने के चांसेस होते हैं। और four lakh ninety three thousand rupees per year का फीस स्ट्रक्चर, it's mean कि फाइव लाख रुपीज पर ईयर का बजट, तो मतलब बीस लाख रुपए तो भाई फीस हो गई, डेढ़ लाख रुपए के हिसाब से हॉस्टल, तो वीआईटी या बीटेक हमारा पड़ा कंप्लीट छब्बीस लाख रुपए में। एवरेज प्लेसमेंट कितनी है, नाइन एल पी ए ले लो भाई एज पर द वेबसाइट, इससे ज़्यादा तो नहीं है, है ना। तो वीडियो आज की यहीं तक, और ये डेटा था राउंड वन की Expected Cutoff पर। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में फिर किसी नई जानकारी, किसी नया अपडेट डेटा रिसर्च के साथ में। Bye bye.